Hello guys and welcome back to my channel sirf IAS। तो यहाँ पे हम अपनी VISION IAS की PT 365 जो कि culture की है उसे कंटिन्यू करते हुए आज आपके सामने इसका पार्ट 3 प्रेजेंट करने जा रहे हैं। तो आइए शुरू करने से पहले चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस करिए ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स मिलती रहें। तो शुरुआत करेंगे पहले टॉपिक से। क्या कहता है टॉपिक? टॉपिक कहता है inclusion of indigenous sports in Khelo India youth games 2021। तो बात यह है कि जो खेलो इंडिया गेम्स यूथ, जो यूथ गेम्स हैं 2021 के, इसमें कुछ इंडिजीनियस स्पोर्ट्स को इंक्लूड करा गया। ये तो बात कह रहा है ना। तो अब न्यूज़ में क्यों है पहले ये समझते हैं। देखो वजह ये है न्यूज़ में रहने की पहली कि रिसेंटली हुआ क्या कि स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री जो है इन्होंने कुछ चार, चार तरह के इंडिजीनियस गेम्स को पार्ट बना लिया खेलो इंडिया यूथ गेम्स का 2021 के। हम्म, अब कौन कौन से चार गेम्स हैं जो पार्ट बन गए? तो पहला है गतका, दूसरा है कलारी पयत्तु, फिर आता है यहाँ पे थांगटा और, अ, मल्लखम्बा, और उसके साथ ये है योगसान। तो इतने कुछ हैं। हम्म, चलो बहुत अच्छी बात है, इनको कर लिया। अब थोड़ा सा यहाँ पे न्यूज़ के बारे में जानकारी ले लें, फिर आपको सबको समझाएंगे। तो जानकारी ये है कि जो ये जो खेलो इंडिया यूथ गेम्स है ना, ये पार्ट है जो हमारा national programme for development of sport Khelo India का है, जिसे यूनियन कैबिनेट ने 2017 में अप्रूव किया था, याद है। तो इसका एक ये पार्ट है, इसको बढ़ाने के लिए भाई इसी को ही खेलो इंडिया प्रोग्राम को बढ़ाने के लिए ये पार्ट है। और खेलो इंडिया प्रोग्राम को पता है क्यों लाया गया था? ये खेलो इंडिया प्रोग्राम को इसीलिए लाया गया था ताकि जो हमारा स्पोर्ट्स culture है इंडिया के अंदर वो वापस आए, जड़ों से वापस आए। भैया हमें ऐसे कुछ करना है कि हमारे सारे जो खेल खेले जाते थे हमारे देश के अंदर, उसे हमें फिर से वापस से मजबूत बनाना है। मतलब इंडिया को एक ग्रेट स्पोर्टिंग नेशन के तौर पे स्टैब्लिश करना है। अब कुछ और भी मार्शल आर्ट्स हैं इंडिया के अंदर, जैसे कि तमिलनाडु में देखें तो सिलंबम है, कुत्तू वरिसल है, मणिपुर में देखें तो सारित सरक है, हिमाचल प्रदेश में थोड़ा है, बंगाल में लाठी खेला है, महाराष्ट्र में मर्दानी खेल है, जम्मू एंड कश्मीर में स्क्वाय है। और इससे रिलेटेड भी कुछ न्यूज़ है, जैसे कि योगसान, योगासन एज अ कॉम्पिटिटिव स्पोर्ट के तौर पर रहेगा। देखो मिनिस्ट्री ऑफ आयुष और ministry of youth affair and sports ने अनाउंस करा कि भाई फॉर्मल रिकग्निशन दे दिया योगासन को, योगासन को एक कॉम्पिटिटिव स्पोर्ट के तौर पे बोला ये योगासन को।
इससे क्या होगा कि देखो <clears throat> ये इंश्योर कराएगा कि नई नई जो टेक्नोलॉजीज़ हैं, नई नई स्ट्रेटजीज़ हैं, इनको भी यहाँ पे लाया जाए इस तरीके से डिसिप्लिन्स में, ताकि एथलीट्स और ऑफिशियल्स दोनों को इस चीज़ का फ़ायदा हो। तो योगा को और बढ़ावा देने के लिए, योगासन है ना, तो योगा को और बढ़ावा देने के लिए उसके बारे में जानकारी लोगों तक पहुँचे, फ़ायदे पहुँचे, लोगों की फिजिकल और मेंटल जो हेल्थ है बढ़े, इसलिए है। तो योगासन जो आते हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है इस योगा का। और कुछ प्रपोज्ड इवेंट्स जो है उसके अंदर ट्रेडिशनल योगासन, आर्टिस्टिक योगासन सिंगल, आर्टिस्टिक योगासन पेयर भी है, रिदमिक योगासन पेयर भी है, और वगैरह वगैरह, ऐसे बहुत सारे। अभी देखो यहाँ पे जो जो इन लोगों को चार गेम्स को ऐड करा गया, थोड़ा सा इनके बारे में समझते हैं। तो पहला है ये कलारी पयत्तु। ये क्या है? ये एक मार्शल आर्ट फॉर्म है। कहाँ का है? कहाँ का है? है ये केरला का। और कलारी पयत्तु के अंदर अलग अलग टेक्निक्स हैं, अलग अलग टेक्निक, जैसे कि यहाँ पे मैं पयत्तु हो गया, ये फिजिकल बॉडी एक्सरसाइज आती है इसके अंदर, ठीक है, पहले वाला। उसके अंदर फिर आता है वादी पयत्तु। वादी पयत्तु में क्या होता है ना, ये लोग स्टिक का यूज करके तब लड़ते हैं। फिर आता है वल पयत्तु, इसमें क्या करते हैं, ये तलवार स्वॉर्ड्स का यूज करके लड़ते हैं। फिर आता है वेरम का प्रयोगा, इसमें बेयर हैंड एक्सरसाइज होती है, सिर्फ हैंड से ही करते हैं। अब देखो दूसरा फोकस जो कलारी पत्तों का है ये है इंडिजीनियस मेडिसिनल प्रैक्टिसेस में स्पेशलाइजेशन, ठीक है, मतलब इसमें है आपका जैसे कि कलारी ट्रीटमेंट होता है, ये एक सिस्टम है मेडिसिन का और ये पार्ट है इस करिकुलम का, समझो। तो इसमें एक पंथ दो काज, एक साथ दो फायदे, ठीक। फिर आता है मल्लखंब। मल्लखंब क्या है? ये एक स्टेट स्पोर्ट मध्य प्रदेश का है, है ना। इंडिया में पहले खेला जाता था, है ना। इसमें क्या होता है कि जो जिम्नास्टिक है ना, वो एरियल योगा परफॉर्म करते हैं, मतलब उड़ उड़ के नाच नाच के आपको दिखाएंगे ना, रेसलिंग करेंगे, कुछ जो कुछ पोल्स हैं इस तरह से देखिए, है ना, लकड़ी के कुछ पोल बने हैं उस पर अपना जो है वो कर रहे हैं, और या हैंगिंग या रोप पे इस तरह से ना, रस्सी पे लटक वगैरह, बहुत अलग तरीके के मल्लखम्ब हैं। जैसे कि आपका एक हो गया आपका मल्लखम्ब ऑन केन, फिर निराधार सपोर्ट सपोर्टलेस होता है एक, एक होता है मल्लखम्ब, फिर आपका एक पोल मल्लखम्ब होता है, हैंगिंग सॉरी हैंगिंग मल्लखम्ब होता है, रोप मल्लखम्ब होता है। जो नाम कह रहा है वही है, पोल वाला है लटकने वाला है तो हैंगिंग, रोप वाला है रस्सी वाला है तो रोप, है ना, ऐसे ही होते हैं। अब जो देखिए अगर आप बोलें कि मल्लखम्ब कहाँ से ट्रेस बैक करेंगे, कब से शुरुआत हुई, तो ट्वेल्थ सेंचुरी की बात है। यहाँ पे इसको मेंशन किया गया था मानसोल्हस के नाम से, क्लासिक थी बाय चालुक्य, one one three five AD की बात है, तब इसको यहाँ पे मानसोल्हस के नाम से इसको मेंशन किया गया था उस वक्त। फिर आता है गतका। गतका पंजाबी का है ना, ये ऐसी स्टाइल है जिसमें क्या होता क्या है समझो, यहाँ पे जो लड़ते हैं, ठीक है, मतलब ऐसा सच में नहीं लड़ते, और लड़ते हैं वुडन स्टिक्स का यूज़ करके लड़ते हैं। और ये पंजाब में, पंजाब में इसकी शुरुआत हुई थी फिफ्टींथ सेंचुरी में।
अब स्टिक फाइटिंग होती है दोनों के बीच में, दो या दो से ज़्यादा प्रैक्टिशनर्स के बीच में। इसमें क्या होता है, वुडन स्टिक को बोलते हैं सोती, है ना, और ऐसे कहते हैं ना which is intended to stimulate swords. अभी क्या सीन क्या है कि बहुत लंबी इसके बारे में चीज़ें हैं, तो सिर्फ आपको एक रिफ्लेक्शन दिया जा रहा है चीज़ों का। हम्म? फिर ये थांगटा जो मैंने बताया, ये चौथा स्पोर्ट है। ये मणिपुरी मार्शल आर्ट है, बहुत फेमस है, जिसे art of the sword and spear भी बोलते हैं। ये फाइटिंग स्किल और वर्शिप को डेडिकेट है पूरी तरीके से। इसमें अलग अलग तरह के एक्सटर्नल वेपन्स को मिलाया गया, जैसे कि सॉर्ड हो गया, स्पीयर हो गया, डैगर वगैरह हो गया, है ना। और इंटरनल प्रैक्टिस उसमें क्या है, फिजिकल कंट्रोल की, मतलब आपको यहाँ पे ब्रीदिंग मेथड्स होते हैं इसके अंदर, आपको कंट्रोल करने के लिए बहुत चीज़ें हैं, मेडिटेशन, रिचुअल्स, तो आपको यहाँ पे अपना खुद का यहाँ पे इंटरनल प्रैक्टिस आपको करनी पड़ेगी फिजिकल कंट्रोल की, और इन चीज़ों से आप ही कर सकते हो। तो इन चार स्पोर्ट्स को डाला गया इसके अंदर। अब देखिए कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जो न्यूज़ में नहीं है, थोड़ा सा जानकारी ले ली जाए। तो भवाई गुजरात के अंदर, देखो ये है क्या भवाई, ये एक फॉर्म है जो ट्रेडिशनल स्ट्रीट प्ले नहीं होते थे, मतलब जो गांव वगैरह में टहल टहल के जो नाटक दिखाते थे ना, तो ये वही है। सौराष्ट्र और गुजरात का जो नॉर्थ गुजरात का इलाका था उस समय वहाँ पे इस तरह से जो है जो दिखाते थे प्ले वगैरह, ये उसका ही एक फॉर्म है, है ना। ये एक यूनिक स्टेज आर्ट फॉर्म है जिसे परफॉर्म करी जाती है विद भाव। मतलब भाव का मतलब जानते हैं, भाव का मतलब होता है एक्सप्रेशन, कि हाव भाव सही नहीं है, इमोशंस दिखाते हैं ना, तो ये भाव यही चीज़ होती है। तो ये एक्सक्लूसिवली मेल मेंबर्स, मतलब आदमी इसको अलग-अलग कॉस्ट्यूम पहन के अलग-अलग कैरेक्टर में आके इसको इस तरह से परफॉर्म करते हैं। मेनली जो तरगाला कम्युनिटी है ना, जिसे भावे आप बोलते हैं, ये इसको ज़्यादा परफॉर्म करते हैं, है ना। ये दोनों हिंदू मुस्लिम कम्युनिटी दोनों आती है इसके अंदर, ऐसा नहीं हिंदू ही है, ऐसा नहीं मुस्लिम ही है। खैर नेक्स्ट बात करेंगे गरबा, गरबा फोक डांस गुजरात का, तो ये तो आना ही था। अब जो वर्ड है ना गरबो, ये पता है कहाँ से निकला है? ये वर्ड था संस्कृत वर्ड था, नाम था गर्भदीप, है ना, जिसका मतलब था कि earthen pot with circular holes, earthen pot with circular holes, इससे नाम निकला है। और उसको कहते हैं कि वे शक्ति की जो शक्ति की जो पूजा है उससे कह सकते हो, मतलब नवरात्रि के टाइम पे या वेडिंग्स के टाइम पे, है ना, जो वर्शिप होती है शक्ति की, माँ की, है ना, माता रानी की, उससे आप थोड़ा सा इसको रिलेट कर सकते हो, लिंक कर सकते हो। या तो लैम्प, लैम्प मतलब गर्भदीप, या कोई इमेज गॉडेस दुर्गा की, तो मैंने कहा ना माता रानी की, दुर्गा की, इसको जो जो रिंग्स है उसके बीच में सबसे पहले उसी को रखते हैं, तो किनारे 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 नाचते हैं, गरबा होता है। तो इस तरीके से लोग उसके आसपास नाचते हैं, ताली बजाते हैं, है ना। और जो ढोल की बीट्स होती है उस पर ऐसे ऐसे ना ऐसे करके डंडी डंडी करते हैं ना, तो इस तरीके से गरबा होता है। आगे बात करेंगे फिर नेक्स्ट आ जाते हैं, नेक्स्ट बात करेंगे यक्षना, है ना, ये कर्नाटका के अंदर है। ये ट्रेडिशनल इंडियन थिएटर फॉर्म है कर्नाटका का, बड़ा फेमस है। अगर आपने इलेवेंथ की एनसीईआरटी आर्ट एंड culture की पढ़ी है तो सबसे पहले तो यही चीज़ें बता दी गई हैं। ये जो कुछ माइथोलॉजिकल स्टोरीज हैं ना या पुराण वगैरह हैं, उस पर मोस्टली बेस होता है ये। ज़्यादातर, ज़्यादातर जो पॉपुलर पॉपुलर एपिसोड्स हैं महाभारत के, रामायण के, ठीक है, ये ज़्यादातर उन्हीं पे ही बेस्ड होगा। और इसमें डांस है, म्यूज़िक है, डायलॉग है, कॉस्ट्यूम है, मेकअप है, स्टेज टेक्निक्स हैं, इस और बहुत ही अलग तरह की यूनिक स्टाइल है, अलग तरह का फॉर्म है, बहुत ही बढ़िया। देखिए यक्ष का मतलब होता है डेमी गॉड और गान का मतलब होता है सॉन्ग, है ना, गान बोलते हैं ना, तो ये सॉन्ग, तो ये मतलब ये हो गया। माना जाता है कि ये जब भक्ति मूवमेंट चल रहा था ना इलेवेंथ से फिफ्टीन सेंचुरी के बीच में, आपको याद होगा भक्ति मूवमेंट चला था, कहते हैं भाई तब से इसकी शुरुआत हुई। तो यहाँ पे इसकी समाप्ति होती है। आपको अगर ज्वाइन करनी है मेरी मेंबरशिप तो ज्वाइन बटन को प्रेस करके perks भी इंजॉय कर सकते हैं। बाकी लाइक शेयर सब्सक्राइब तो आप कर ही देंगे, मुझे पूरा भरोसा है इतनी मेहनत के बाद। और फेसबुक, जी हाँ, फेसबुक में वीडियोस आपको sirf ias के नाम से पेज है मिल जाएंगी। बाकी ये सारा कुछ लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आइए फॉलो करिए, आप ही के लिए तो मैंने डाला है। Thank you so much for discussion, have a wonderful day, take care.